यह करोड़ों करोड़ का खेल है, अरबों का भी खेल हो सकता है और इसमें बहुत बड़े बड़े लोग सत्ता के जो शीर्ष पर बैठे हैं वैसे लोगों की संलिप्तता हो सकती है। अन्य मुख्यमंत्री जी, आप कर क्या रहे हैं? आप कहाँ अपने हवा महल में हैं? आपको बिहार की वास्तविक तस्वीर आपके अधिकारी दिखा नहीं रहे हैं। मामूली से ब्रोकर होंगे, उनको पकड़ा जाएगा और इस मामले को रफा दफा कर दिया जाएगा। इसमें बड़े बड़े अधिकारी संलिप्त होंगे, जो आईएएस रैंक के होंगे, कुछ मंत्री लेवल के होंगे। अब कौन से वो लोग हैं जिनके पास वो एक्सेस था?
नमस्कार, मेरा नाम है विशाल भारद्वाज और आप देख रहे हैं the HD news. कल प्रीलिम्स की परीक्षा हुई थी और परीक्षा शुरू होने से पहले ही पेपर लीक हो गया और पेपर लीक के बाद परीक्षा को हालांकि कैंसिल तो कर दिया गया है, लेकिन इसके बाद सियासत जो है वो पूरी तरह गर्म हो गई है। इसको लेकर हमारे साथ बात करने के लिए है लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रवक्ता है चंदन सिंह, उनसे हम बात करेंगे कि ये जो पेपर लीक हुआ है इसको कैसे देखते हैं।
देखिए, बहुत बड़ी घटना है विशाल जी। आज तक इतिहास में, बीपीएससी के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ, लेकिन बिहार के और सब एग्जाम में लगातार ऐसी घटना होती आई है। कोई भी एग्जाम आप देख लीजिए, बिना लीक हुए बिहार में होता नहीं है। शिक्षा व्यवस्था जिस तरीके से चौपट है, उस तरीके से बिहार के जो नौजवान हैं, जो रोजगार चाहते हैं सरकार से और तैयारी करते हैं, जीतोड़ तैयारी करते हैं, माँ का जेवर गिरवी रखते हैं, पिता के सपनों को साकार करना चाहते हैं, वैसे नौजवानों के साथ सरकार किस तरीके से निर्दयी खेल खेलती है, यह कल देखने को मिला। और देखिए बिहार का दुर्भाग्य देखिए विशाल जी कि 11:45 में, 11:30 में मीडिया में ऐसी खबर आ गई थी कि पेपर लीक हो गया, और बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जी रात के 8:30 में ये बयान देते हैं कि हमको अभी अभी पता चला है। माननीय मुख्यमंत्री जी, आप कर क्या रहे हैं? आप कहाँ अपने हवा महल में हैं? आपको बिहार की वास्तविक तस्वीर आपके अधिकारी दिखा नहीं रहे हैं। आपको तो इसमें सीबीआई जांच की अनुशंसा करनी चाहिए थी। आप बिहार पुलिस के हवाले इस केस को कर रहे हैं। इसमें वो चंद अफसर, अधिकारी और जो मामूली से ब्रोकर होंगे उनको पकड़ा जाएगा और इस मामले को रफा दफा कर दिया जाएगा। लेकिन इसमें जो बड़े बड़े मगरमच्छ हैं, जो इतने बड़े बीपीएससी बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षा को धूमिल करने का काम किए, वो बच जाएंगे। इसलिए लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास सीबीआई जांच की मांग करती है इसमें, और एक सीबीआई की भी जो समय सीमा निर्धारित हो कि जो इसमें दोषी हैं उनको चिन्हित करके पकड़ा जाए और उनके घर, मकान, संपत्ति को बुलडोजर से ढा दिया जाए। ऐसा मिसाल पेश कीजिए बिहार में कि जो इस तरीके की घटना करने में संलिप्त होते हैं, वह चाहे किसी भी साधारण एग्जाम का बात हो या किसी प्रतियोगी परीक्षा की बात हो, वो भविष्य में ऐसा हिम्मत न जुटा पाएं कि बिहार के छात्रों के भविष्य के साथ खेलने का काम करें।
क्या लगता है सरकार की मंशा कहीं ना कहीं इसको लेकर दिखाई देती है कि सरकार जो नौकरी का वादा करती है वो नहीं देना चाहती है?
देखिए सर,
क्योंकि कई सारे जो होनहार छात्र हैं उनका भी भविष्य इसमें खराब हुआ है, क्योंकि कई छात्रों का अंतिम अटेम्प्ट भी होगा, वो भी परीक्षा कैंसिल हो गई है।
नहीं देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग ने तुरंत जब उन कंफर्म हो गए कि वास्तव में यह प्रश्न पत्र लीक कर गया है, वायरल हो गया है, तो उसको आनन फानन में 3 घंटे के अंदर में उसको कैंसिल किया गया। लेकिन सप्लाई ऑफ जो चेन है विशाल जी, जहां प्रश्न पत्र छपते हैं और जिनकी जिम्मेवारी होगी वहां से प्रिंटिंग प्रेस से लाने की और सेंटर पे पहुंचाने की, और आरा में ऐसा सुनने को मिला है कि कुछ छात्र को विशेष ट्रीटमेंट दिया जा रहा था। यह करोड़ों करोड़ का खेल है, अरबों का भी खेल हो सकता है, और इसमें बहुत बड़े बड़े लोग सत्ता के जो शीर्ष पर बैठे हैं वैसे लोगों की संलिप्तता हो सकती है। इसलिए सीबीआई जांच अगर होगी तो दूध का दूध और पानी का पानी हो पाएगा, अन्यथा इस मामले को आप समझिए कि दबा दिया जाएगा।
बिहार पुलिस जांच करेगी तो इंसाफ नहीं मिल पाएगा क्या?
बिल्कुल नहीं, संभव नहीं है, संभव नहीं है। बिहार पुलिस से मतलब आप बिल्ली को दूध की रखवाली का जिम्मा दे रहे हैं। बिहार में वर्तमान सत्ता में जो लोग बैठे हैं वह 19 लाख रोजगार के नाम पर सत्ता में बैठे थे। माननीय मुख्यमंत्री जी को बराबर हम लोग रोजगार ना देने पर घेरते हैं, और यहाँ तो बहुत बड़ा बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षा हो रही थी, उसका प्रश्न पत्र लीक करने का मतलब है कि कोई साधारण, कोई टुच्चा सा व्यक्ति तो कम से कम इसको नहीं कर सकता है। इसमें बड़े बड़े अधिकारी संलिप्त होंगे, जो आईएएस रैंक के होंगे, कुछ मंत्री लेवल के होंगे। अब कौन से वो लोग हैं जिनके पास वो एक्सेस था ये कर देने का, प्रश्न पत्र लीक कर देने का?
तो कोई साधारण व्यक्ति तो कर नहीं सकता है। उनके गिरेबान तक हाथ किसका पहुंच सकता है? माननीय मुख्यमंत्री जी को क्यों रात के 8:30 बजे पता चला कि प्रश्न पत्र लीक किए हैं, जबकि यह मामला 11:30 बजे दिन का है, 11 बजे दिन का भी हो सकता है या उससे पहले का भी हो सकता है। तो बिहार की जो खुफिया एजेंसी थी वो क्या कर रही थी? बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं विशाल जी जिनके जवाब बिहार पुलिस से नहीं मिल सकते हैं, या सीबीआई से यह मामला सामने आ सकता है अगर समय सीमा निर्धारित करके और सरकार इसमें अगर इच्छुक हो तब, नहीं तो यह मामला आप समझिए कि लीपापोती ही हो रहा है।
तो ये थे हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रवक्ता चंदन सिंह, जिनका साफ कहना है कि जो पेपर लीक मामला है उसकी सीबीआई जांच कराई जानी चाहिए। बिहार पुलिस से ये मामला नहीं संभलेगा और बिहार पुलिस और तमाम जो अन्य आला अधिकारी हैं वो इस मामले में लिप्त हैं, इसलिए इसकी जो जांच करानी चाहिए वो सीबीआई से करानी चाहिए।